NAMASKAR, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गणेश चतुर्थी स्पेशल रेसिपी। आपने भगवान गणेश को तो बहुत बार मोदक अर्पित किया होगा। आप इस गणेश चतुर्थी अपने गणपति बप्पा को गाजर का सीरा अर्पित कीजिए, उन्हें ये बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो वाली रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक, और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता, बट मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने को। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम गाजर लिया है और इसे मैं अच्छी तरह से वॉश कर कर इसे का छिलका उतार कर इसे कद्दूकस कर लूँगी। और ठंडी मौसम में आप लोगों ने तो लाल गाजर का बहुत बार ही हलवा खाया होगा, बट गर्मी के मौसम में आप पहली बार बनाइए अपने घर पर नेपाली गाजर का सीरा, जो कि बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो मैं इसके सारे छिलके को उतार लेती हूँ और फिर मैं इसे अच्छी तरह से वॉश भी कर लूँगी और फिर इसे कद्दूकस। तो मैंने इसके सारे छिलके को उतार लिया है और धो भी लिया है, फिर मैं इसे कद्दूकस कर लेती हूँ। तो चलिए इसे कद्दूकस कर लेते हैं। अब मैं आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो इसके लिए हम एक पैन लेंगे और पैन में ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर। मैं यहाँ पर घी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर रही, तो ये बहुत ही हेल्दी भी होगा खाने में, खाने में टेस्टी भी लगेगा और सेहत के लिए हेल्दी भी। और मैं इसे कुक करूँगी दो गिलास दूध के साथ। तो यहाँ पर मैंने ठंडा दूध लिया है। अगर आपके पास ठंडा दूध नहीं है तो आप दूध को उबाल लें और फिर उसे अच्छी तरह से ठंडा होने दें, तब आप इसमें ऐड करें और इसे धीमी आंच पर कुक करें।
और इसे हम टाइम टू टाइम चलाते भी रहेंगे ताकि ये नीचे से लगे ना। और मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। फिर मैं इसमें ऐड करूंगी खोया और टेस्ट के हिसाब से शुगर, क्योंकि गाजर ये थोड़ा मीठा होता है तो आप इसमें चीनी अपने हिसाब से ऐड करिएगा। और इसे फिर हम फिर हम इसे पंद्रह मिनट के लिए कुक करेंगे या फिर जब तक ये दूध थोड़ा सूख ना जाए तब तक हम इसे कुक करेंगे। दूध अब पूरी तरह से सूख गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। तो इसके लिए हम एक बर्तन लेंगे और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से घी। और फिर इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। जब घी हल्का गर्म हो जाए और ड्राई फ्रूट को थोड़ा कुक करेंगे। और फिर इस ड्राई फ्रूट वाले घी को हम ऐड कर देंगे अपने हलवे में। अब यहाँ आपको मेहनत करनी होगी, इसे धीमी आंच पर पूरे कस के कुक कराना होगा और बहुत आसानी से और बहुत संभल कर इसे हमेशा चलाते ही रहना है।
जब सीरा चारों तरफ से एक साइड होने लगे तब ये रेडी हो जाएगा। तो देखिए ये चारों तरफ से एक तरफ हो रहा है। अब हम इसे एक दो मिनट और कुक करेंगे और फिर ये रेडी हो जाएगा खाने के लिए। तो देखिए ये तैयार हो गया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो फिर हम इसे एक प्लेट पर पलट देंगे और इसे गार्निशिंग करेंगे एक फ्राई किए हुए काजू के साथ। तो चलिए इसे हम गार्निशिंग कर लेते हैं। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म गाजर का सीरा। ये गणपति बप्पा को बहुत ही पसंद आएगा। तो आप इसके इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए जो कि ये हैं। ये इतना टेस्टी बना है कि इसे टेस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए हम इसे टेस्ट करके बताते हैं कि आपको ये कैसा बना है। सच में ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी बना है। यकीन नहीं होता तो आप एक बार मेरे मेथड से अपने घर पर इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 इसे एक लाइक और नहीं भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे डिसलाइक ज़रूर करें। बट हमें कमेंट कर कर बताएँ कि आपने इसे डिसलाइक क्यों किया। सीरा किसे पसंद नहीं है? आपको नहीं पसंद या आपको नहीं पसंद? सीरा सभी को पसंद होता है। तो इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता, बट मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने को। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली नई रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ भारत। Thank you, take care and NAMASKAR.